नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पेपर लीक पर उम्र कैद और 10 करोड़ तक जुर्माना। Jharkhand में पेपर लीक करने पर उम्र कैद और 10 करोड़ रुपए तक जुर्माना लगेगा। राज्यपाल ने इस नए कानून को मंजूरी दे दी है। Jharkhand सरकार द्वारा अधिसूचना जारी होते ही यह कानून का रूप ले लेगा। बता दें, Jharkhand में प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर लीक और नकल रोकने के लिए सख्त कानून लागू करने का रास्ता साफ हो गया है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने विधानसभा से बीते अगस्त महीने में पारित विधेयक को मंजूरी दे दी है। राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना जारी होते यह कानून का रूप ले लेगा। इस कानून में प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर लीक करने पर कम से कम 10 साल और अधिकतम आजीवन कारावास की सजा से लेकर 10 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाने जैसे सख्त प्रावधान है। बता दें, इस कानून का नाम Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा अधिनियम 2023 होगा। इसमें प्रावधान किया गया है कि प्रतियोगी परीक्षा में कोई अभ्यर्थी पहली बार नकल करते हुए पकड़ा जाता है तो उसे एक वर्ष की जेल होगी और पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना लगेगा। रोजगार मेला में Jharkhand सहित देश भर में इक्यावन हजार युवाओं को सरकारी नौकरी। पीएम रोजगार मेला के तहत रांची में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा। बता दें, हर साल देश के 10 लाख युवाओं को केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में नौकरी देने के अभियान के तहत गुरुवार 30 नवंबर को रांची सहित देश भर के विभिन्न स्थानों में रोजगार मेला का आयोजन किया गया। राजधानी रांची के सीसीएल सभागार में आयोजित रोजगार मेला के दरमियान केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, स्थानीय रांची सांसद संजय सेठ के अलावा कई पदाधिकारी उपस्थित रहे। इस मौके पर Jharkhand सहित देश भर के इक्यावन हजार एक सौ छप्पन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया, जिसमें Jharkhand के एक सौ इकसठ अभ्यर्थी शामिल हैं। Jharkhand में पहली से आठवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा का शेड्यूल जारी। Jharkhand में पहली से आठवीं की अर्धवार्षिक परीक्षाएं 20 दिसंबर से शुरू होगी। वहीं 23 दिसंबर तक चलने वाली इस परीक्षा में पहली कक्षा की मौखिक और दूसरी से आठवीं की लिखित परीक्षा होगी। परीक्षा दो पालियों में होगी। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने बुधवार को परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा में पहली कक्षा की मौखिक परीक्षा जबकि दूसरी से आठवीं की लिखित परीक्षा होगी। इसमें वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे। दोनों पालियों में दो दो घंटे की लिखित परीक्षाएं होगी। बच्चों को प्रश्न सह उत्तर पुस्तिकाएं दी जाएगी। हर विषय की साठ साठ अंकों की परीक्षा होगी और चालीस चालीस अंकों का आंतरिक मूल्यांकन होगा। मालगाड़ी को पास देने पर हुआ बवाल, झारग्राम स्टेशन में हंगामा। खड़गपुर डिवीजन के झारग्राम स्टेशन पर गुरुवार सुबह जमकर हंगामा हुआ। स्टील एक्सप्रेस के यात्री कोचिंग ट्रेन को रोककर मालगाड़ी को पास देने नाराज थे। इस दौरान यात्री ट्रैक पर उतरकर ट्रेन परिचालन को बाधित किया। इसके अलावा इस्पात एक्सप्रेस भी टाटा की ओर आने के क्रम में आउटर पर खड़ी रही।
सूचना मिलने पर रेल प्रशासन और आरपीएफ की टीम मौके पर पहुँची और यात्रियों को समझाने का प्रयास किया, जिसके बाद नौ बजकर चालीस मिनट पर यात्रियों का हंगामा खत्म हो गया और ट्रेन आगे बढ़ गई। दरअसल यहाँ पहले से एक पैसेंजर ट्रेन भी काफ़ी देर से खड़ी थी, उसके यात्री भी ट्रेन की लेट लतीफे से परेशान थे। उसके बाद स्टील एक्सप्रेस को भी रोक कर रख दिया गया और मालगाड़ी को पास दिया गया, जिस पर यात्रियों का गुस्सा फूट पड़ा। उत्तरकाशी टनल हादसा, Jharkhand के 15 श्रमिक फ्लाइट से आज पहुंचेंगे रांची। उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल से रेस्क्यू किए गए Jharkhand के 15 मजदूरों को एयरलिफ्ट कर Jharkhand लाने की तैयारी पूरी हो चुकी है। एक दिसंबर को इन्हें इंडिगा के फ्लाइट से रांची लाया जाएगा। इन सभी को शाम आठ बजे तक रांची पहुंचने की उम्मीद है। श्रमिकों को लाने के लिए Jharkhand के वरिष्ठ आईएएस भुवनेश्वर प्रताप सिंह की अगुवाई में श्रम नियोजन और प्रशिक्षण विभाग के अफसरों की तीन सदस्यीय टीम बुधवार को ही उत्तराखंड पहुँची थी। बता दें, Cm Hemant सोरेन ने पहले ही सभी श्रमिकों को फ्लाइट से लाने का निर्देश दे रखा था। श्रमिकों के साथ उनके बारह परिजनों को भी फ्लाइट से लाया जा रहा है। ये लोग हादसे के बाद उत्तराखंड पहुँचे थे। नक्सल अभियान में शहीद हुए पुलिसकर्मियों को परिजनों को मुआवजा। नक्सल अभियान शहीद हुए पुलिसकर्मियों के परिजनों को मुआवजा मिला है। गुरुवार को Jharkhand पुलिस मुख्यालय में डीजीपी ने चाईबासा जिले में बीते 14 अगस्त को नक्सलियों के साथ हुए मुठभेड़ में शहीद हुए सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और कांस्टेबल गौतम कुमार के परिजनों को 25 लाख और 15 लाख रुपए इंश्योरेंस के रूप में प्रदान किए। बता दें कि फोर्थ ग्रेड कर्मचारी से लेकर डीजीपी तक करीब छियासठ हजार पुलिसकर्मियों को भारतीय स्टेट बैंक से निःशुल्क 50 से 60 लाख रुपए तक का बीमा का लाभ मिलेगा। बिना कोई प्रीमियम दिए यह लाभ पुलिसकर्मियों को मिलेगा। इसे लेकर Jharkhand पुलिस और एसबीआई के बीच 22 अगस्त को एमओयू हुआ था। Jharkhand में इंडिया गठबंधन में भरोसे की कमी। मिशन 2024 के सियासी फतह को लेकर तैयारी में जुटे राजनीतिक दल Jharkhand में सीट के फेरे में फंस गए हैं। भरोसे की राजनीति के एकजुटता का सारा मजमू बिखरता हुआ दिख रहा है। बता दें 2024 की सियासी ने अभी ढंग से अंगड़ाई भी नहीं ली है कि Jharkhand में सीट वाली लड़ाई जोर पकड़ने लगी है। निर्धारित तो यह हुआ था कि पूरे देश में इंडिया गठबंधन मजबूती के साथ खड़े होकर मोदी के खिलाफ की राजनीति करेगा, लेकिन विरोध वाला युद्ध अपनों में ही शुरू हो गया है। Jharkhand की चौदह सीटों में से नौ सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी, जबकि नौ सीटों पर दावेदारी Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भी कर दी है। वहीं आरजेडी ने भी चार सीटों पर अपना दावा ठोका है। जदयू भी 2024 की लड़ाई के लिए मैदान में उतर गई है।
अमित शाह से रांची एयरपोर्ट पर मिले बीजेपी नेता। अमित शाह अपने दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुँचे हैं। गृह मंत्री पहले रांची पहुँचे और फिर एयरपोर्ट से ही हजारीबाग के लिए रवाना हो गए। बता दें, हजारीबाग के मेरू में बीएसएफ के उनसठवां स्थापना दिवस के मौके पर देश के गृह मंत्री अमित शाह का आगमन हुआ। गृह मंत्री बीएसएफ के विशेष विमान से रांची एयरपोर्ट पहुँचे और फिर वहाँ से हेलीकॉप्टर से हजारीबाग स्थित बीएसएफ ट्रेनिंग सेंटर के लिए रवाना हुए। रांची पहुँचने के बाद भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने उनसे मुलाकात की। मुख्य रूप से भारतीय जनता पार्टी के सांसद संजय सेठ, प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने मुलाकात की है। बच्चों को अस्पताल पहुँचाने की जगह स्वास्थ्य मुख्यालय में पड़ी है 24 नियोनेटल एंबुलेंस। Cm Hemant Soren ने 5 जुलाई 2023 को 206 एंबुलेंस राज्य को समर्पित किया था, लेकिन उनमें से 24 एंबुलेंस अब भी नामकुम के स्वास्थ्य मुख्यालय में बेकार पड़े हैं। हालाँकि इस बारे में कहा गया है कि ये सभी नियोनेटल एंबुलेंस हैं और जल्द ही इनकी जाँच कर इन्हें संबंधित जिलों में भेज दिया जाएगा। बता दें, Jharkhand में सरकार ने स्वास्थ्य सेवा को दुरुस्त करने के लिए अत्याधुनिक सुविधा से लैस 206 एंबुलेंस को राज्य को समर्पित किया था। 5 जुलाई 2023 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने हरी झंडी दिखाकर नए एंबुलेंस को गंतव्य के लिए रवाना किया था। लेकिन मुख्यमंत्री ने जिस 206 नए 108 एंबुलेंस को हरी झंडी दिखाई थी, उनमें से 24 नियोनेटल एंबुलेंस थे। हैरत की बात यह है कि मुख्यमंत्री द्वारा नए 108 एंबुलेंस सेवा के शुभारंभ के करीब पाँच महीने के बाद भी 24 नए एंबुलेंस नामकुम स्थित स्वास्थ्य मुख्यालय परिसर में खड़ी है। भारतीय भाषा उत्सव 2023 Jharkhand के 25 सरकारी स्कूलों के बच्चे गोवा के स्कूली बच्चों के साथ करेंगे विचार साझा। भारतीय भाषा उत्सव 2023 के तहत Jharkhand के 25 सरकारी स्कूलों के बच्चे गोवा के स्कूली बच्चों के साथ अपने विचार को साझा करेंगे। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के अंतर्गत आयोजित होने वाले भारतीय भाषा उत्सव 2023 में भागीदारी निभाने के लिए Jharkhand के 25 विद्यालयों का चयन होगा। बता दें, हर ज़िले से चयनित उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले विद्यालयों को गोवा के स्कूली बच्चों के साथ वर्चुअल इंटरेक्शन कराया जाएगा। इन दिनों चल रहे 75 दिवसीय भारतीय भाषा उत्सव का समापन 11 दिसंबर को जाने माने तमिल कवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती के अवसर पर होगा। पीएम मोदी ने देवघर एम्स स्थित पीएम जन औषधि केंद्र का किया उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को नई दिल्ली से देवघर के एम्स स्थित पीएम जन औषधि केंद्र का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस मौके पर गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया भी साथ में मौजूद रहे। इस अवसर पर पीएम ने लोगों को संबोधित करते हुए कई बड़ी घोषणाएँ भी की है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने Jharkhand के कई जन औषधि केंद्र के लाभुकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बातचीत भी की। प्रधानमंत्री ने कहा है कि मुझे खुशी है कि बाबा की भूमि से मुझे उद्घाटन करने का अवसर मिला है।
रांची के लोगों को दिसंबर तक कूड़े के ढेर से मिलेगी मुक्ति। राजधानी में कूड़े के पहाड़ को नष्ट करने के लिए नगर निगम बायो कंप्रेस्ड गैस प्लांट बना रहा है, जो दिसंबर माह तक पूरा हो जाएगा। इसके बनने से कचरे को गैस में बदलकर इसका उपयोग किया जाएगा। दरअसल रांची शहर और निगम क्षेत्र के घरों से निकलने वाला सारा कचरा रिंग रोड स्थित झीरी डंपिंग यार्ड में डाला जाता है। वर्षों से कूड़ा डंपिंग के कारण झीरी में कूड़े का पहाड़ बनता जा रहा है। हजारों मीट्रिक टन कूड़ा जमा हो रहा है। इससे आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। महिलाओं को लखपति बनाने के लिए पीएम ड्रोन दीदी योजना। किसानों के फसलों की देखभाल अब ड्रोन से की जाएगी। देश के अन्य क्षेत्र की तरह अब Jharkhand में भी ड्रोन के जरिए फसल और पौधों की सुरक्षा करने की पूरी तैयारी है। यह योजना किसानों को खेती किसानी को लेकर सहूलियत प्रदान करने की मंशा से लाई गई है। बता दें, ड्रोन का संचालन स्वयं सहायता समूहों से जुड़ी महिलाएं करेंगी। इसके लिए जगह जगह प्रधानमंत्री महिला किसान ड्रोन केंद्र खोले जाएंगे। इस योजना के तहत ड्रोन्स की मदद से फसलों और पौधों को बचाने के लिए उर्वरकों, कीटनाशकों का छिड़काव और सर्वे का काम किया जाएगा। साथ ही इसकी मदद से खेतों में बीज भी डाला जा सकेगा। सरकार अगले तीन वर्षों के दौरान देश भर की महिला स्वयं सहायता समूहों को पंद्रह हजार ड्रोन उपलब्ध कराएगी, ताकि वह इस तकनीक का उपयोग आजीविका सहायता के लिए कर सके। बीएसएफ स्थापना दिवस के लिए प्रशिक्षण केंद्र मेरू तैयार। सीमा सुरक्षा बल का उनसठवां स्थापना दिवस एक दिसंबर को हजारीबाग स्थित बीएसएफ मेरू केंद्र में बनाया जाएगा। वहीं स्थापना दिवस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह होंगे। सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। पूरा परिसर सज धज कर तैयार है। यह जानकारी बीएसएफ के महानिदेशक आईपीएस नितिन अग्रवाल ने यहां आयोजित वार्षिक पत्रकार सम्मेलन में दी है। नितिन अग्रवाल ने हजारीबाग बीएसएफ मेरू केंद्र में पत्रकारों से कहा, मणिपुर में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए बीएसएफ की उनासी कंपनियों को तैनात किया गया है। वहां पर बड़े पैमाने पर जातीय हिंसा फैलने के बाद मणिपुर में नागरिक प्रशासन की सहायता के लिए बीएसएफ को बुलाया गया था। बाबा बागेश्वर धाम कार्यक्रम मामले की सुनवाई सात दिसंबर को। बाबा बागेश्वर धाम सरकार के कार्यक्रम को लेकर जिला प्रशासन और आयोजन समिति की तानातानी का मामला अब कोर्ट की शरण में चला गया है। इसकी सुनवाई सात दिसंबर को होगी। ज्ञात हो कि बाबा बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के पलामू में प्रस्तावित कार्यक्रम को लेकर पलामू उपायुक्त शशि रंजन और कार्यक्रम की संयोजक प्रथम मेयर अरुण शंकर आमने सामने हैं। कार्यक्रम को अनुमति देने संबंधित याचिका पर गुरुवार को माननीय उच्च न्यायालय में सुनवाई हुई। गुरुवार को सुनवाई के दौरान उच्च न्यायालय ने हनुमंत कथा आयोजन समिति के सचिव व प्रार्थी दीनानाथ प्रसाद को संशोधन पिटीशन दाखिल करने की अनुमति दी है। अब इस मामले की अगली सुनवाई सात दिसंबर को होगी। मालूम होगी पूर्व में बागेश्वर धाम सरकार का कार्यक्रम मेदिनीनगर में दस से बारह दिसंबर तक होना था।
खनिज संपदा से संपन्न Jharkhand पर व्यवसायियों की गिद्धी दृष्टि, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि खनिज संपदा से भरे Jharkhand को लूटने के लिए बड़े बड़े व्यवसायियों की गिद्धी दृष्टि लगी हुई है। उन्होंने कहा है कि 40 साल Jharkhand को अलग राज्य बनने में लग गए, इसके बाद उन्हें 20 साल सत्ता प्राप्त करने में लग गए। श्री सोरेन ने कहा है कि उन्हें चौपट Jharkhand की सत्ता मिली, इसे वे ठीक कर रहे हैं। उक्त बातें उन्होंने गढ़वा ज़िले के मेराल प्रखंड के पेस्का गाँव में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कही है। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने इस शिविर में दो सौ अठारह पॉइंट आठ छह करोड़ रुपए की योजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया तथा परिसंपत्तियों का वितरण भी किया है। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव एग्जिट पोल को Jharkhand बीजेपी ने बताया उत्साहजनक। राजस्थान, मध्य प्रदेश सहित देश के पाँच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव पर सबकी नजरें टिकी हुई है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले हुए इन पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव को लोकसभा चुनाव का सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है। बता दें, तीस नवंबर को जैसे ही तेलंगाना में विधानसभा चुनाव का मतदान समाप्त हुआ, उसके बाद पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल टीवी चैनल और सोशल मीडिया पर आने शुरू हो गए। विभिन्न एजेंसियों के द्वारा जारी एग्जिट पोल में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में अलग अलग राजनीतिक तस्वीर होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। किसी ने सिर्फ़ मध्य प्रदेश में बीजेपी की फिर से वापसी होने की संभावना जताई तो किसी ने राजस्थान में कांग्रेस की गहलोत सरकार की विदाई होने की संभावना जताई। वहीं छत्तीसगढ़ में कांग्रेस बीजेपी के बीच कड़ी टक्कर होने की आसार बताई है। सूफिया परवीन हत्याकांड मामले में आरोपी को उम्र कैद की सजा। रांची में बहुचर्चित सूफिया हत्याकांड में कोर्ट ने आरोपी बिलाल शेख और उसकी पत्नी अफसाना खातून को उम्र कैद की सजा सुनाई है। उसके अलावा उस पर पंचानवे पंचानवे हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। बता दें, राजधानी रांची के बहुचर्चित सूफिया हत्याकांड मामले में गुरुवार को अपर न्यायायुक्त एम के वर्मा की कोर्ट ने आरोपी बिलाल शेख और उनकी पत्नी अफसाना खातून को उम्र कैद की सजा सुनाई। 2021 के जनवरी माह में रांची के ओरमांझी थाना क्षेत्र में एक सिर कटी लाश मिली थी, जिसके बाद पूरे शहर में सनसनी फैल गई थी। टोटो में बैठ नशे के सौदागरों के गढ़ में पहुँची पुलिस, सात गिरफ्तार। रांची पुलिस ने नशे के सौदागरों को जोरदार प्रहार किया है। पुलिस ने सुखदेव नगर में छापेमारी कर सात नशे के सौदागरों को पकड़ा है। बता दें, राजधानी रांची में नशे के सौदागरों के खिलाफ दूसरे दिन भी बड़ी कार्रवाई जारी रही। गुरुवार की रात रांची के सुखदेव नगर इलाके में पुलिस के द्वारा नशे के सौदागरों के खिलाफ की गई कार्रवाई में गांजा बेचने वाले तस्करों को धर दबोचा गया। वहीं गिरफ्तार आरोपियों के पास से पुलिस ने ब्राउन शुगर और गांजा भी बरामद किया है।
Jharkhand शराब घोटाला मामले में गजेंद्र सिंह को ईडी भेजा समन। Jharkhand में हुए शराब घोटाला मामले में ईडी ने Jharkhand के संयुक्त उत्पाद आयुक्त गजेंद्र सिंह को समन जारी करते हुए पूछताछ के लिए ईडी दफ्तर में हाजिर होने को कहा है। बता दें, Jharkhand में पुरानी शराब नीति के ज़रिए टेंडर आवंटन में हुए घोटाले को लेकर ईडी ने संयुक्त उत्पाद आयुक्त गजेंद्र सिंह को एक बार फिर से समन भेजा। गजेंद्र सिंह को 4 दिसंबर के सुबह 11 बजे तक ईडी के रांची जोनल ऑफ़िस में उपस्थित होने को कहा गया। इससे पहले ईडी ने उन्हें 29 नवंबर को उपस्थिति का समन भेजा था, लेकिन वह एजेंसी के समक्ष उपस्थित नहीं हुए थे। रांची एयरपोर्ट पर बीजेपी नेताओं के साथ दिखे महेंद्र सिंह धोनी। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान मुंबई के लिए उड़ान भरने वाले थे। इसी दौरान रांची एयरपोर्ट पर उनकी मुलाकात बीजेपी नेताओं से हुई, जो अमित शाह से मिलने पहुँचे थे। इस दौरान बीजेपी नेताओं ने धोनी से न सिर्फ़ बातचीत की, बल्कि उनके साथ फ़ोटो भी खिंचवाई। बता दें, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी गुरुवार को रांची से मुंबई के लिए रवाना हुए। मुंबई रवाना होने से पहले एयरपोर्ट पर महेंद्र सिंह धोनी की मुलाकात कई भाजपा नेताओं से हुई, जो अमित शाह से मिलने के लिए पहुँचे थे। एयरपोर्ट के वीआईपी लाउंज में क्रिकेट स्टार महेंद्र सिंह धोनी अपने फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहे थे। इसी दौरान भाजपा के नेताओं की उनसे मुलाकात हुई। राज्यपाल ने खारिज की भाजपा की मांग, प्रतियोगी परीक्षा बिल को दी मंजूरी। Jharkhand में परीक्षा के दौरान नकल करने और पेपर लीक करने वाले के खिलाफ कड़ा कानून बनाया गया और राज्य के पास मंजूरी के लिए भेजा गया। हालाँकि बीजेपी ने इसका विरोध किया था और राज्यपाल से इस बिल को खारिज करने की मांग की थी, लेकिन राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने बीजेपी की मांग को खारिज करते हुए इस बिल को मंजूरी दे दी है। बता दें, Jharkhand में प्रतियोगी परीक्षा के दौरान नकल करने और पेपर लीक करने वालों की अब खैर नहीं है। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मंजूरी दे दी है। चाईबासा में 2.85 करोड़ की 5 किलोमीटर सड़क में सस्ती सीमेंट बालू का इस्तेमाल। झीक पानी टोटो प्रखंड के बामे बासा में बुधवार को पीढ़मान की बैजनाथ बारी की अध्यक्षता में ग्राम सभा की बैठक हुई। बैठक में कुतुबेड़ा से मौदा तक आईओ से बन रही सड़क निर्माण में अनियमितता व बामे बासा पंचायत में खेल स्टेडियम निर्माण सहित अन्य मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया। कुटुबेड़ा से मौदा तक लगभग पाँच किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण आईईओ से कराया जा रहा है। लगभग दो करोड़ पचासी लाख की लागत से निर्माणाधीन सड़क में सस्ती सीमेंट व स्थानीय गुमड़ा नदी का मिट्टी युक्त बालू का उपयोग किया जा रहा है। बामे बासा गाँव के मध्य में पीसीसी सड़क बनी है। पीसीसी किए जाने के बाद उसमें पानी का छिड़काव नहीं किया गया, जिससे पीसीसी सड़क फट गया है।
जनता का पुलिस पर कम हो रहा विश्वास। जनवरी 2023 से लेकर नवंबर 2023 तक देवघर अनुमंडल क्षेत्र के अंतर्गत विभिन्न थाना क्षेत्र में हुई वारदातों को लेकर दर्ज मुकदमों का ग्राफ पैंतालीस तक पहुँच गया है। ग्यारह थाना क्षेत्र के अंतर्गत रहने वाले लोगों ने पुलिस स्टेशन की तुलना में न्यायालय में अपनी फरियाद ज़्यादा दर्ज कराई है। ग्यारह माह की अवधि में ग्यारह थाना क्षेत्र में कुल बाईस केस दर्ज किए गए, जबकि सीजीएम और स्पेशल कोर्ट में तेईस लोगों ने केस दाखिल कर न्याय की गुहार लगाई है। आंकड़े बता रहे हैं कि लोग थाना जाने से कतरा रहे हैं, न्यायालय पर भरोसा बढ़ा है। कोर्ट में होने वाले केस थाने में दर्ज मामले से काफ़ी आगे निकल चुके हैं। विभिन्न थानों में दर्ज केस से एक सौ बासठ अधिक कोर्ट में दाखिल हुए हैं। चाइना निमोनिया को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। चीन में फैल रही रहस्यमयी बीमारी के बाद केंद्र सरकार की ओर से सभी राज्यों को अलर्ट किया गया है। राज्य सरकार के आदेशानुसार देवघर ज़िले में सतर्कता बरतने का निर्देश दिया गया। यह जानकारी जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर मनीष शेखर ने दी है। उन्होंने बताया है कि कोरोना महामारी की तरह एक बार फिर से नई बीमारी फैल रही है। इसकी भी शुरुआत चीन से ही हुई है। चीन के उत्तर पूर्वी इलाके में स्थित लियाओनिंग क्षेत्र में बच्चों में इस रहस्यमयी बीमारी निमोनिया के लक्षण जैसे फेफड़ों में सूजन, सांस लेने में दिक्कत के साथ ही खांसी और तेज बुखार दिखाई दे रहा है। उन्होंने बताया है कि राज्य सरकार के निर्देश पर ज़िले को अलर्ट करते हुए छोटे बच्चे और बुज़ुर्गों को सबसे अधिक सतर्क रहने का निर्देश दिया गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप से अवश्य जुड़े। धन्यवाद।